Hello friends, मेरा नाम है Samarth और स्वागत है आपका Experiments by Samarth YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं electronics के कुछ बेसिक components, उनके symbol, उनका यूज हम क्यों करते हैं और फ्रेंड्स ये components ऐसे हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होना ज़रूरी है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिए ताकि मैंने दी हुई कोई information miss ना हो। तो वीडियो को complete देखिए। तो चलिए चलते अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहला जो हमारा कंपोनेंट है वो है resistor. Resistor एक बेसिकली टू टर्मिनल वाला कंपोनेंट है और इसका symbol कुछ इस प्रकार होता है, आप देख सकते हैं। और इसकी जो वैल्यू होती है आप यहाँ पर देख सकते हैं कलर कोड इससे निकाली जाती है। तो अगर आपको भी सीखना है कलर कोड से resistor की वैल्यू निकालना तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊंगा। इसके कुछ वेटेज होते हैं resistor के, इस वेटेज पर resistor डिपेंड होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं वन एट वैट का एक resistor होता है, उसके बाद वन फोर्थ वैट का जिसे क्वार्टर वैट भी कहते हैं, और एक वन हाफ वैट का होता है एक resistor. इसके बाद वन वैट का resistor होता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं एक टू वैट का resistor है। मैं, मेरे पास resistor नहीं था इसीलिए मुझे एक टीवी के किट में दिख गया तो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया है। ये टू वैट का resistor है। और भी होते हैं four watt, five watt, ten watt तक के resistor होते हैं बड़े। और इसका जो यूज़ होता है resistor का, ये बेसिकली जो हमारा करंट होता है उसके फ्लो को रिड्यूस करने के लिए या फिर हम कह सकते हैं करंट को लिमिट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और resistor का जो दूसरा यूज़ है वो है वोल्टेज को डिवाइड करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। तो इसके बाद आता है इसी का ही एक टाइप जिसे हम कहते हैं preset. आप देख सकते हैं इसका symbol कुछ इस प्रकार होता है। preset एक वेरिएबल resistor हम कह सकते हैं इसे, जो इसकी वैल्यू कम ज़्यादा हम कर सकते हैं टेस्टर की हेल्प से। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ टेस्टर को घुमाना है और आप इसकी वैल्यू कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसका जो यूज़ है वो बेसिकली जो सेंसिटिविटी कम या ज़्यादा करने के लिए किसी सर्किट में यूज़ किया जा सकता है किसी प्रोजेक्ट में। उसके बाद आता है जो पोटेंशियोमीटर, इसका symbol आप देख सकते हैं। पोटेंशियोमीटर का आपने यूज़ देखा होगा जो हमारा वॉल्यूम कम या ज़्यादा करने के लिए यूज़ किया जाता है। जो इसकी मिडल लेग है ये कॉमन है और जो लेफ़्ट और राइट है यहाँ से हम resistor को कंट्रोल कर सकते हैं एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज। तो अगर आपको भी कलर कोड से वैल्यू निकालना सीखना है resistor की तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊंगा। अगला जो हमारा कंपोनेंट आता है वो है capacitor. Capacitor भी एक बेसिकली टू टर्मिनल कंपोनेंट है और ये एक पोलराइज्ड capacitor है जिसे हम इलेक्ट्रोलाइट capacitor कहते हैं। आप इसका symbol देख सकते हैं कुछ इस प्रकार होता है। Capacitor के बहुत से टाइप होते हैं जैसे कि electrolyte capacitor, polyester capacitor, mica capacitor, ceramic disc capacitor, trimmer, paper capacitor, thin film capacitor.
इतने सारे इसके टाइप होते हैं। इस capacitor का काम होता है जो हमारी इलेक्ट्रिक एनर्जी होती है उसे स्टोर करना। इसका जो यूज़ होता है वो बेसिकली एक फ़िल्टर के लिए हम कर सकते हैं। आपने देखा होगा जहाँ पर हम ब्रिज रेक्टिफायर का यूज़ करते हैं वहाँ पर इस capacitor को लगाया जाता है, क्योंकि जो प्योर डीसी होती है वो हमें आउटपुट में नहीं मिल पाती, तो वहाँ पर फ़िल्टर करने के लिए इस capacitor का यूज़ किया जाता है। दूसरा मतलब हम टाइमिंग के लिए इस capacitor का यूज़ कर सकते हैं। बहुत से सर्किट में अगर आपको एलईडी ब्लिंक मतलब टाइमिंग के हिसाब से एक सेकंड टू दो सेकंड पर करनी हो तो यहाँ पर एक capacitor का हम यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद आते हैं पॉलिस्टर capacitor. आपने देखा होगा एक पॉलिस्टर capacitor है। इसके बाद आता है सिरेमिक डिस्क capacitor. आप देख सकते हैं इसका symbol कुछ इस प्रकार होता है। तीसरा जो कंपोनेंट है वो है diode. diode एक बेसिकली पीएन जंक्शन diode होता है। पीएन मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव। यहाँ पर ये जो diode है ये फॉरवर्ड बायस में काम करता है, मतलब एक ही डायरेक्शन में करंट को फ्लो करता है, रिवर्स में करंट को नहीं जाने देता। तो यही किसका काम है। आप इसका symbol देख सकते हैं कुछ इस प्रकार होता है। और इसका जो यूज़ है वो हम ब्रिज रेक्टिफायर बनाने के लिए या फिर रेक्टिफायर बनाने के लिए करते हैं। आपने देखा होगा वहाँ पर चार diode लगाया होता है और जो एसी है उससे हम डीसी आउटपुट वोल्टेज ले सकते हैं, तो वहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है एक डायरेक्शन में करंट फ्लो करने के लिए। दूसरा जो यूज़ है diode का वो है चार्जर के लिए। आपने देखा होगा जो चार्जर और बैटरी के बीच में अगर हम इस diode को फॉरवर्ड बायस में लगा दें तो जो चार्जर का करंट है वो तो बैटरी में जाएगा, बट जैसे ही बैटरी फुल हो जाएगी तो बैटरी का करंट चार्जर तक नहीं जाएगा, क्योंकि हमने diode को फॉरवर्ड बायस में लगाया हुआ है, तो रिवर्स में वहाँ से करंट नहीं जाएगा। तो यही बेसिक इसका यूज़ है diode का। और जो हमारा अगला कंपोनेंट है वो है zener diode. वो भी इसी का एक टाइप है, बट आप zener diode का काम होता है कि रिवर्स बायस में काम करना। ये पूरा diode के उल्टा काम करता है। आप इसका symbol देख सकते हैं कुछ इस प्रकार है इसका symbol. इसका जो यूज़ होता है वो वोल्टेज रेगुलेटर के लिए हम कर सकते हैं। example के लिए आपको बता दूं कि अगर हमने एक सर्किट बनाया हुआ है उसमें हमने अनरेगुलेटेड 11-12 वोल्ट तक हम दे सकते हैं अनरेगुलेटेड, तो हमें आउटपुट के लिए 10 वोल्ट का ही चाहिए। तो यहाँ पर हम रिवर्स बायस में 10 वोल्ट का zener diode लगाएंगे और उसे लगाने के बाद जो हमारा अनरेगुलेटेड वोल्टेज होगा वो हमें रेगुलेटेड करके 10 वोल्ट देगा, मतलब वहाँ पर स्टेबल वोल्टेज हमें मिलेगा। तो यही एक काम है इस zener diode का। और जो हमारा अगला कंपोनेंट है वो है एलईडी। ये भी diode का ही एक टाइप है। एलईडी का लॉन्ग फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग diode. इसका symbol आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार होता है। इसके भी दो लीड्स होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। और आपको इसका यूज़ पता है, हम एक लाइटिंग के लिए इसका यूज़ करते हैं। अगला जो हमारा कंपोनेंट है वो है इंडक्टर। इंडक्टर एक बेसिकली कॉपर वायर राउंड्स करके उन्हें बनाया जाता है, उन्हें हम इंडक्टर कहते हैं। और इंडक्टर का आप symbol देख सकते हैं कुछ इस प्रकार होता है। और इंडक्टर के भी टाइप्स होते हैं, जैसे कि air core inductor, iron core inductor और फेराइट कोर इंडक्टर्स।
ऐसे थ्री टाइप के मेनली इंडक्टर होते हैं और इनका जो वर्क होता है वो है इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करना मैग्नेटिक एनर्जी में। मतलब जो कॉइल होती है, कॉपर की वायर होती है, उसमें हम मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, तो जो हमारी इलेक्ट्रिक एनर्जी होती है उसे मैग्नेटिक एनर्जी में स्टोर करना इंडक्टर का काम होता है। example के लिए हम इसका यूज़ नॉइज़ फिल्टर के लिए कर सकते हैं या फिर वोल्टेज बूस्टर के लिए भी हम कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसे टोराइडल इंडक्टर कहा जाता है। तो इसका भी आपने यूज़ देखा होगा, जो हमारे ज़्यादातर सी एफ एल बल्ब होते हैं इसके अंदर इसका यूज़ किया जाता है। अगला जो हमारा कंपोनेंट है वो है transistor. Transistor basically two type के होते हैं, एक एन पी एन transistor होता है और एक पी एन पी transistor होता है। तो आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं कुछ इस प्रकार इनका कंस्ट्रक्शन होता है अंदर से एन पी एन और पी एन पी। आप इनके symbol भी देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार होता है एन पी एन transistor का और पी एन पी transistor का। बेसिकली इसमें थ्री टर्मिनल होते हैं, एक कलेक्टर होता है, एक बेस होता है और एक इमीटर होता है। इसका जो यूज़ होता है वो ज़्यादातर एम्पलीफिकेशन करने के लिए किया जाता है और इसका जो दूसरा यूज़ है वो है स्विचिंग करने के लिए। अगला जो हमारा कंपोनेंट है वो है आईसी रेगुलेटर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास L M three one seven I C regulator है। एक बेसिकली एक रेगुलेटर होता है जो हमारा डीसी वोल्टेज होता है उसे रेगुलेट करना, मतलब ज़ीरो टू जितना भी हम इनपुट वोल्टेज देंगे, ज़्यादातर हम तीस वोल्ट तक इसमें दे सकते हैं, तो वहाँ पर हम रेगुलेटर करके डीसी वोल्टेज देगा। इसके आप पिन आउट देख सकते हैं कुछ इस प्रकार होता है। तो इसकी हम वर्किंग की बात करें तो इसका यूज़ मैंने पावर सप्लाई बनाने के लिए किया था। अगर आपने उस वीडियो का अभी तक नहीं देखा है तो उसे भी जाकर देख लीजिए, मैंने उसका लिंक आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप उसे जाकर देख सकते हैं पावर सप्लाई में इस रेगुलेटर का हम यूज़ कैसे किया है। तो इसका हम पावर सप्लाई के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगला जो हमारा कंपोनेंट है वो है रेगुलेटर आईसीज। इनकी एक सीरीज़ होती है सेवन एट ज़ीरो फाइव और सेवन नाइन ज़ीरो फाइव से सीरीज़ स्टार्ट होती है। जो seven eight zero five ICs होती है वो पॉजिटिव वोल्टेज को रेगुलेट करती है और सेवन नाइन ज़ीरो फाइव की जो सीरीज़ वो नेगेटिव वोल्टेज को रेगुलेट करती है। अगला जो हमारा कंपोनेंट है वो है relay. relay का symbol आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का होता है। किसी सर्किट में यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए कि एक electronics का सर्किट है, उसमें हम एसी अप्लायंस को कंट्रोल करना चाहते हैं, तो हम डायरेक्टली एसी अप्लायंस के कनेक्शन वहाँ पर नहीं दे सकते, नहीं तो जो हमारा सर्किट है electronics वो जल जाएगा। तो उस सर्किट में एसी अप्लायंस को ऑन ऑफ करने के लिए इस relay का यूज़ किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा कुछ बेसिक components electronics के जो कि हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं। तो आपको कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर कोई कंपोनेंट इस वीडियो में नहीं है तो उसको भी कमेंट करके बताइए, मैं अगली वीडियो में उस कंपोनेंट को कवर करूँगा। resistor के कलर कोड से उसकी वैल्यू कैसे निकाली जाती है आपको वो सीखना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। और दूसरा मतलब जो हमारे आईसी रेगुलेटर से हमने पावर सप्लाई बनाया उस वीडियो को भी जाके देख लीजिए, वहाँ पर आपको इसका यूज़ प्रॉपरली समझ में आएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर दीजिए ताकि आपको भी आगे इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।